वे गाईज नमस्कार आप लोगों का टॉप 10 क्लासेस में हार्दिक स्वागत और अभिनिंदन हैं और गाईज कैसे हैं उमीद करते होंगे कि आप अच्छे होंगे और पढ़ते होंगे और अपने गोल को जो है अपने टारिकेट को जो है चेज करनी के लिए उसके लिए मेनत करेंगे अर्थात हमारी आज की टॉपिक क्या रहने वाली है गोली दरपड से प्रतविम का बनना गोली दरपड से प्रतविम बनने का जो नियम है मैंने इससे पिछल वाले क्लास में बता दिये हैं आज जो प्रतविम का बनना है वो दो चीज पर निर्भर करता है एक तो कितनी दूरी है, यह हुआ to says, दरपड कितनी दूरी है, हुआ स Expect Her डरपड की सामने जतना दूरी पे रखोगे, वैसे आपको प्रतिविम मिलेगा जितने नसदीक चले जाओंगे, उतना आपको प्रतिविम मिलने को देखने हो मिलेगा, तो यह आप दो दिख सकते हैं कि जैसे मैंने क्या कहा एक समतल दरपड ले ले लए जैसे मैंने क्या क्या ह कि एक समतल दरपड से Love, यह wielik मार को इतनी दूरी पर रखे उंगे तो मार का प्रतवीम्ब प्रतवीम्ब बदलता हो गहा है तो आपका यहां तो यह समतल이야 шт acronis पर जब आप आप अउस्टल दरपड़ की बात करेंगे उत्तल दरपड़ कि बात करेंगे तो अउंस्सिती वानेंगे कि जब वस्तु आपका क्या हो जब वस्तु अनंत पर हो कहां पर हो जब वस्तु अनंत दूरी पर हो अनंत दूरी पर हो जब वस्तु अनंत दूरी पर हो तब आपका प्रतिविम कहां बनेगा यह ध्यान दिजेगा जब वस्तु अनंत दूरी पर हो तो आहीए सबसे पहले हम समझते हैं कि एक उतल दरपड बनाना क्या बनाना है धागी एक उतल दरपड बनाना बना लिए रम्हूं किया जाता है वहान का ये खालाता है ये टृचिंअ को मुंहार करते livro >>[ क्या कहलाता है明ंस्तों नियुंग जाफ यह रख कि यह बास्तों मेरे ओ checklist क्या हो गया व्यों तो ऑर भी कहां पर रखा अमक्रम है द्यान सोल जाएगा आप यहां से दूसार थीसरा नियम लगाएंगे पहला तीन ही नियम है, पहला नियम क्या है, मुख्य अच्के समांतर चड़ने वाली प्रिकास किंड़े जब दरपड से टकराती हैं, तो टकराने के बाद मुख्य फोकस से होकर घुजरती है, दूसरा नियम मैंने क्या बताया है, कि वक्रता केंदर से होकर जाने वाली, या प जब दरपर से टकराती हैं तो टकराने के पस्चात ये मुख्यच के क्या हो जाती है समानतर हो जाती है यानि जैसे मुख्यच रहेगा वैसे ये प्रिकास किल्डे हो जाएंगी एक बार फिर से मैंने क्या कहा यदि आपकी जो प्रिकास किल्डे है वो कहां से हो कर जाएंगी म कि नियम लगा दिया अब दूसरा नियम कैने आपने क्या पढ़ा है यदि प्रिकास केंड़े कहां से होके जाएं वक्रता केंद्र से होकर जाती है तो यह जिस मार्ग से आई रहती है दरपर से टकराने के पस्चाथ पुना उसी मार्ग में क्या हो जाती है वापस लोट जाती है यदि प्रिकास केंड़े वक्रता केंद्र से होकर जाती है तो जि ये दोनों क्रड़े दोनों क्या प嫖 सिर उपर था इस वार प्रतिमिन नीचे हो गया और वहाला भाग था उपर हो गया यह देखे लिए यह बढ़ने वाला प्रतिविंभ यह चोटा है और वस्त उसे यह वस्त क्या पर बढ़ा है कहां पर बना है मुख्य फोकस पर बना तो पहला पॉइंट लिखेंगे पहला पॉइंट लिखेंगे प्रतिविम्ब प्रतिविम्ब वस्तु से छोटा बनेगा प्रतिविम्ब वस्तु से चोटा बनेगा दूसरा पॉइंट क्या लिखेंगे आपर दूसरा पॉइंट क्या लिखेंगे जो प्रतिविम्ब है वो क्या बनेगा उल्टा बनेगा क्यों कि क्यों कि प्रतिविम्ब का का मुख इधर है और वस्तु ऐसे था वस्तु का मुख उपर था प्रतिविम का मुख नीचे हो गया तो दूसरा पॉइंट लिख देंगे प्रतिविम्ब उल्टा बनेगा क्या बनेगा प्रतिविम्ब उल्टा बनेगा यह दूसरा पॉइंट हो गया ठीक आपका तीसरा पॉ लिए बिडर पर के सामने बना नहीं सामने एंग्हास भी बनेगा आप जानते हैं जो दरपर के सामने बना है पीछ नहीं बना है तो दरपर के सामने बना है तो कों सा प्रतिविंब होगा वाश्तविक प्रतिविंब होगा summarize कि टिक चौता क्या है पृतिविंब कहां बना है और नंका घर यहां है और देखो कहां है मुख्य फोकस पर बना है कहां बना है मुख्य फोकस पर लिखेंगे प्रत्विंब मुख्य फोकस पर बनेगा किस पर बनेगा मुख्य फोकस पर बनेगा ठीक तो इस प्रकार जब वस्तु कहां पर होगा एक बार फिर से जब वस्तु अनंत दूरी पर होगा ओतल दरपर से अन उल्टा बनेगा वास्तुइक बनेगा और मुख्य फोकस पर बनेगा तो इस प्रिकार आपका जो पहली इस्तिति है उस इस्तिति का जो डाइग्राम है इस प्रिकार कंप्लेट हो जाता है और अगर आपको यह डाइग्राम आप लोग इसकेल और पेंसिल के मदस से बनाते हैं आपने अनंतदुरी पोस्त रहो इसको भी अपना लीजिए अनन्त दूरी पर रखे इससे दो कभी उनके ग्र了吧 मुखी फोकस से होकर गय एक वकरता केंद से होके घैंद गया तो जेजैसे त dispens can that क्या रहा हूं गया और जो वकरता केंदर से इसे क्या है उल्टा है क्यों उसका मुख उपर है जाता है और आपको कहीं रहा जाता है तो comment box में comment जरूर किजिएगा चले हम लोग आगे की स्तितिक भी चर्चा करते हैं अब दूसरे जगह रखते हैं वस्त को अनंत पर न रखके अब उठाएंगे इसको अनंत वक्रता केंद्र के भी चाहे यहां चाहे यहां चाहे जहां पर रखेंगे तो देखेंगे उस वस्त क तो दूसरे वीडियो में हम लोग थोड़ी सी कुछ प्राब्लम है तो नेक्स्ट वीडियो में जरूर बताएंगे कि वस्त को जो है वक्रता के अंदर अनंत दूरी पर रखें तो उस वस्त का प्रतिम कहां पर बनेगा तो अगले क्लास में मिलेंगे यह जरूर बताएंगे तब तक के लिए अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजेगा और चैनल पर नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत थेंक्यू गाइज